हिंडू धर्म में गौमाता के प्रती अति आदर एवन प्रेम भावना व्यक्त कि जाती हैं। गौमाता बिना किसी भेड भाव के सभी को दूध देने वाली हैं बिलकुल एक मा की तरह। गव का डुग्ध शुध एवं पौश्टिक होता है जिसका उपयोग विभिन हिंदू विधियों की दोरान किया जाता है। ये जीवन और प्रजनन का प्रतीक है। शिव ही सत्य है, शिव ही सुंदर है, शिव ही परमात्मा है। भगवान शिव जी अनन्त है, अनादी है। शिव परिवार को जब हम देखते हैं तो इसमें यह संदेश मिलता है, यह ज्यात प्राप्त होता है। कि जब हम देखते हैं कि भगवान शंकर जी का वाहन ब्रिशब है बैल, और शती मा शक्ती के जो वाहन है, वो है सीह, और दोनों एक परस पर बै रखते हैं, लेकिन शिव परिवार में एकता के साथ जीते हैं। गणेजी के वाहन को देखते हैं मुशक, चुहा और सुयम गणेजी बाड़ा विशा रूप गज के समान, लेकिन वो दोनों साथ साथ रहते हैं, एकता के प्रतीक है। भगवार शंकर के गलिक आभूशन देखते हैं तो सर्प है, और कार्तिकैजी के वाहन को देखते हैं मोड है, जंगल में ये दो बै और के समान रहते हैं, लेकिन शिव परिवार में एकता के साथ रहते हैं, ये शिव जी का विशेश संदेश है, शिव ही प्रकाश है, दिक्त, गौमाता, स्वास्थ्य एवं सम्रिधी का भी प्रतिक हैं। अपने नए घर के पवित्रकरण एवं शुद्धता के लिए प्रायह, एगव और उसके पालग को निमंत्रित क्या जाता हैं। मानेता हैं कि इससे घर और इस्थल का सुद्धे करण होता हैं। ये प्रत्था भक्तों और गौमाता के बीश गहरा आध्यात्मिक एवं भावतिक संबध दर्शाती हैं। मौशिस में भी कुछ विशेश हिंदू विधियों में गौमाता की भागीदारी होती हैं। ये भक्तों के दैनन दिन और आध्यात्मिक जीवन में गौमाता के महत्यों को दर्शाता हैं। इन रितियों से भगवान प्रक्रिती एवं मानों के बीच संबंध मजबूत होते हैं। मिसाल के तोर पर भारत के तिरुपती बालाजी पोविल में अभिशेकम समारोह में योगडान देने वाली गौमाता के प्रती खृतत जता जताई गई और उसकी अंत्येश्ती मानों की भाती हैं की गई। इसी से गउमाता के प्रती भक्तों की गहरी आदर भावना का प्रमान मिलता हैं। इसी से हमारी संपन प्रता जलगती हैं। साथ में गउमाता और मानों के बीच का अनूठा संबंध भी जलगता हैं। हरा हरा शंकर जये जया संपन था ए और हर शंकर जया जया शंकर छेर्णा हरा आई रूभार रसां करना हरा हरा आई श्वंकर1 श्वंकर 2 दिंग अरूभा कि य। ते है आई श्वंकर 2 लते जै य। व mean